Hello guys, welcome to my channel technical mindset. चलिए हम लोग banknifty का एनालिसिस करते हैं कि मंडे को मार्केट क्या परफॉर्म करेगा। जैसा हमने फ्राइडे फ्राइडे को व्यू क्लियर किया था कि अगर मार्केट अगर मार्केट इकतीस हज़ार चार सौ के आसपास, इकतीस हज़ार चार सौ के नीचे क्रॉस करेगा तो हम यहाँ पे सेल करेंगे। लेकिन मार्केट इसी लेवल के आसपास खुला और यहीं से ये अप चला गया। और हमारा जो बाइंग साइड का लेवल था वो था इकतीस हज़ार आठ सौ के लेवल को अगर क्रॉस करेगा तो हम यहाँ से बाय करेंगे और हमारा जो टारगेट होगा फर्स्ट टारगेट वो बत्तीस फर्स्ट टारगेट डन किया, लेकिन बॉटम से बाइंग आया था, हमारा लेवल पर पहुंचा, इसके फर्स्ट बार क्रॉस किया और थोड़ा सा यहाँ पे होल्ड किया, इसके बाद अपर गया और हमारा टारगेट डन किया। और यहीं से टारगेट डन करके मार्केट यहीं से डाउन हो गया और हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना के ये धीरे धीरे नीचे आ गया और मार्केट यहाँ पर क्लोज दिया। डेली कैंडल में देखेंगे तो मार्केट हैमर कैंडल बना चुका है, इस तरह से मार्केट में हैमर कैंडल बन चुका है। तो हम मंडे को क्या करेंगे, अगर मंडे को बिग गैप डाउन ओपन होता है, मान लीजिए कि इकतीस हज़ार चार सौ के नीचे मार्केट ओपन होता है, इकतीस हज़ार चार सौ के नीचे मार्केट ओपन होता है, तो यहाँ से शार्प सेल आएगा, क्योंकि डेली कैंडल में ये हैमर इस तरह से बना चुका है। ये हैमर के नीचे मतलब हैमर का जो लो है वो इकतीस हज़ार चार सौ, अगर इकतीस हज़ार चार सौ को क्रॉस करेगा तो यहाँ से शार्प सेलिंग आ सकती है। और अगर मान लीजिए कि मार्केट फ्लैट ओपन हुआ, फ्लैट ओपन हुआ इस लेवल के आसपास में इस तरह से ओपन हुआ इकतीस हज़ार आठ सौ से लेकर इकतीस हज़ार छः सौ के बीच में, इस बीच में अगर ओपन हुआ तो मार्केट किधर जाएगा। अगर इकतीस हज़ार पाँच सौ पचास को क्रॉस करेगा तो हम यहाँ पे सेल करेंगे और हमारा फर्स्ट टारगेट जो होगा वो इकतीस हज़ार चार सौ होगा। और यहाँ पर मार्केट थोड़ा देर होल्ड करेगा, इस तरह से प्राइस एक्शन बनाएगा, इसके बाद क्रॉस करेगा। और अगर इकतीस हज़ार चार सौ को क्रॉस कर गया तो यहाँ पे शार्प सेलिंग आएगी और यहाँ पे हम फुल क्वांटिटी में ट्रेड करेंगे। अगर मान लीजिए कि मार्केट अपर साइड में क्रॉस कर गया, मान लीजिए कि इकतीस हज़ार आठ सौ के क्रॉस कर गया, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, बाय तो करेंगे लेकिन यहाँ पर हम क्वांटिटी कम कर लेंगे, क्योंकि बाय साइड में ये बहुत ज़्यादा वोलेटाइल होने वाला है, यहाँ पे शार्प मोमेंटम नहीं आएगी। यहाँ पर मार्केट थोड़ा सा होल्ड करेगा और इकतीस हज़ार आठ सौ को क्रॉस करेगा तो हम यहाँ पर बाय करेंगे, लेकिन फर्स्ट टारगेट जो हमारा होगा वो होगा बत्तीस हज़ार एक सौ पचास ये लेवल होगा। और यहाँ पे मार्केट थोड़ा सा कंसोलिडेट करेगा, यहाँ पे मार्केट रेंज में फंस सकती है। तो बाइंग साइड थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ट्रेड थोड़ा कम क्वांटिटी में करेगा। लेकिन अगर नीचे साइड में इकतीस हज़ार चार सौ को क्रॉस करेगा तो यहाँ पे फुल क्वांटिटी में ट्रेड करना बेहतर होगा, यहाँ पर अच्छा ट्रेड मिल सकता है। नेक्स्ट हम लोग banknifty देख लेते हैं कि nifty में क्या होगा। जैसा कि हम डेली कैंडल में अगर देखेंगे nifty में, तो banknifty जो है वो इस लेवल तक आ चुका है। ये जो प्राइस एक्शन बना के ऊपर गया है nifty, banknifty इस लेवल तक आ चुका है और यहाँ से ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। लेकिन nifty है जो अभी इसी लेवल में, इस लेवल में तक अभी आया नहीं है। तो nifty यहाँ पे कल, अब हम लोग चलते हैं पाँच मिनट में देख लेते हैं। मंडे को nifty अगर, मंडे को nifty अगर फ्लैट खुलती है चौदह हज़ार तीन सौ बीस से लेकर चौदह हज़ार तीन सौ साठ के बीच में, इस बीच में खुलती है और मार्केट नीचे क्रॉस करती है। और अगर मार्केट चौदह हज़ार दो सौ सत्तर को क्रॉस किया तो यहाँ पर हम सेल करेंगे और यहाँ से शार्प सेलिंग आ सकती है। और हमारा फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा चौदह हज़ार दो सौ बीस और सेकेंड टारगेट जो होगा हमारा वो हो जाएगा चौदह हज़ार एक सौ पचास। और अगर banknifty अपर क्रॉस कर गया तो अपर साइड में, सॉरी nifty अगर अपर साइड क्रॉस करेगा तो अपर साइड में भी nifty में भी बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं है, मार्केट यहाँ पर वोलेटाइल हो जाएगा और इस रेंज में जाते जाते बिल्कुल रेंज में फंस जाएगा। चौदह हज़ार चार सौ के चौदह हज़ार चार सौ साठ से लेके चौदह हज़ार चार सौ साठ से लेके चौदह हज़ार चालीस, ये जो रेंज है ना, इस रेंज में मार्केट फंस जाएगा। तो हम बाइंग साइड में ट्रेड इग्नोर कर सकते हैं nifty में। और अगर मान लीजिएगा कि कोई रिस्की ट्रेडर है, रिस्क लेकर यहाँ पर ट्रेड करना चाहेगा तो इस लेवल को क्रॉस करेगा, चौदह हज़ार चार सौ को क्रॉस करेगा तो हम यहाँ पर बाय करेंगे और छोटा सा प्रॉफिट ले लेंगे। चौदह हज़ार चालीस के हमारा फर्स्ट टारगेट होगा और चौदह हज़ार चालीस पे फर्स्ट टारगेट बुक कर लेंगे। इससे ज़्यादा हम अपेक्षा नहीं कर सकते हैं बाइंग साइड में। और मार्केट इस रेंज में तो बिल्कुल भी कुछ नहीं करना है, यहाँ पे ये रेंज में फंस सकता है। इसके ऊपर निकलेगा कब, जब मार्केट बहुत ज़्यादा यहाँ पे होल्ड करेगा और इसके बाद निकलेगा तो मार्केट यहाँ से अच्छा मोमेंटम कर सकता है। तो ध्यान दीजिएगा, बाइंग साइड में ट्रेड इग्नोर करने की कोशिश कीजिएगा। अब हम लोग कुछ stock देख लेते हैं। पहला stock है जो हमारा ubl है।
ubl यहाँ पर हम देखेंगे कि ये एक पैटर्न बना कर आया है, एम पैटर्न। इस तरह से ये एम पैटर्न बना के नीचे आया और फिर यहाँ पर भी एम पैटर्न बनाकर अपर जाने की कोशिश कर रहा। और अगर मार्केट ऊपर जाने की कोशिश कर रहा और अगर ये ग्यारह सौ पचास के ऊपर निकलता है तो यहाँ पर बाइंग साइड में अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है। नेक्स्ट stock है हमारा nestled india. Nestled india यहाँ पे देखेंगे ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनाया है, हेड एंड शोल्डर, और यहाँ से ये ब्रेक किया। इसका टारगेट ये है सोलह हज़ार तिरासी है, मतलब सोलह हज़ार इसका टारगेट है। अभी टारगेट डन नहीं किया। और यहाँ पर एक चीज़ और हम देखेंगे कि यहाँ पे ये इनसाइड भी बनाया हुआ है, तो जैसे ही ये जैसे ही ये सोलह हज़ार पाँच सौ पचास को क्रॉस करेगा हम यहाँ पे सेल कर सकते हैं। नेक्स्ट stock है हमारा वो है mrf. mrf में भी इनसाइड पैटर्न, इनसाइड कैंडल बनाया हुआ है। ये देखिए बहुत अच्छा इनसाइड बनाया हुआ है। और इसमें अगर सतहत्तर हज़ार छः सौ को क्रॉस करेगा तो हम यहाँ पे सेल कर सकते हैं। अगर thank you friends watching video. अगर मेरी व्यू कंसेप्ट क्लियर समझ में आती हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताइए कि मेरा व्यू कैसा लगा। और आप हमें सलाह भी दे सकते हैं कि मैं आप लोग के लिए किस stock में अपना व्यू आप लोग को बताऊं कि वो कैसा परफॉर्म करेगा। प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.